फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इसमें हम इस video में हम जो ba programme का जो आपका स्किल एनहेंसमेंट का जो सब्जेक्ट है ना, Media In Education, उसके इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। एक्सपेक्टेड क्वेश्चन के बारे में हम डिस्कस करेंगे इस video में। तो आइए अब हम देखते हैं कि कै-, कैसे क्वेश्चन आपसे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जा सकते हैं। तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि शिक्षा के प्रभावी कारक के रूप में जनसंचार की भूमिका बताइए। मैंने आपको जनसंचार का मतलब बता रखा है कि हाँ, जनसंचार का मतलब क्या होता है, संचार का मतलब क्या होता है। कि संचार का मतलब होता है कि जब दो मतलब हम दो छोटे लेवल पे हम किसी से क्या करते हैं, संवाद करते हैं, बातचीत करते हैं, अपने विचारों को व्यक्त करते हैं, तो वो क्या होता है, संचार होता है। वहीं हम अगर वास्ट लेवल पर, अगर बड़े लेवल पे, अगर मान लो कि टेलीविज़न के थ्रू आपको किसी चीज़ की सूचना दी जा रही है, तो वो क्या हो गया, जनसंचार। क्योंकि उसमें क्या हो रहा है, एक तरीके से वास्ट लेवल पे आपसे संचार किया जा रहा है, तो वो क्या होता है, जनसंचार। अब वही बोला है कि जो जनसंचार है ना, उसी के प्रभावी कारक के रूप में बताइए कि शिक्षा के क्षेत्र में उसकी क्या भूमिका है जनसंचार की। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये है। सेकंड क्वेश्चन है कि शाब्दिक संचार क्या है और मौखिक संचार को उदाहरण देकर समझाइए। आप जानते हैं कि शाब्दिक संचार क्या होता है, जिसमें हम इसको हम एक तरीके से मौखिक संचार भी कह देते हैं। और मौखिक संचार का मतलब मैंने बता रखा है कि जैसे कि इसके नाम से आपको पता चलता है, मौखिक मतलब मुंह से बोलकर हम किसी संचार करते हैं, अपनी बातों को व्यक्त करते हैं मुंह से एक्सप्रेस करके। हम मैंने जैसे आपको अभी पढ़ा रही हूँ तो मैं कैसे कर रही हूँ, ये शाब्दिक संचार हुआ, क्योंकि मैं आपको इसमें क्या कर रही हूँ, बोलकर बता रही हूँ कि हाँ ये है वो है। तो वही चीज़ है कि ये क्या होता है, अब इसी को बोलना है कि शाब्दिक संचार बताइए और फिर मौखिक संचार के उदाहरण देकर समझाइए। It means ये यही है। और एक अच्छा वक्ता और श्रोता बनने के लिए विभिन्न सुझावों को बताइए कि एक अच्छा वक्ता में कैसी कैसी क्वालिटीज़ होनी चाहिए, कि हाँ वो स्पष्ट बोलना आना चाहिए, उसको शब्दों का ज्ञान होना चाहिए। इस टाइप से आप इसकी वो भी बता सकते हैं कि हाँ एक अच्छा वक्ता के लिए कैसे कैसे क्या होनी चाहिए, सजेशन उसको दिए जाएँ। तो वही चीज़। अब क्वेश्चन थर्ड है वो है कि दृश्य कला क्या है। मैंने आपको दृश्य कला और जो निष्पादन कला थी इन सब के बारे में मैंने बताया था कि दृश्य कला क्या है और दृश्य कला में भाव अभिव्यक्ति की कला को भी समझाइए। इसमें आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है ना कि कला शिक्षण के माध्यम से महत्व को बताइए, मतलब कला शिक्षा के महत्व को बताइए। इसमें आपसे ये भी पूछ सकता है और साथ साथ आपसे ये भी बोल सकता है कि दृश्य कला क्या है और दृश्य कला में भाव अभिव्यक्ति की कला को समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंचार क्या है। दोबारा से आपसे देखो डिफरेंट टाइप से कैसे पूछे कि शिक्षा के क्षेत्र में जनसंचार की भूमिका को बताइए। ऐसे आपसे जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो भी ऐसी था, बट इसमें लैंग्वेज को चेंज कर, चेंज कर दिया था कि शिक्षा के प्रभावी कारक के रूप में जनसंचार की भूमिका बताइए। और फिर यहाँ पर क्वेश्चन फोर्थ है वो बता रखा है कि संचार क्या है और शिक्षा के क्षेत्र में संचार की भूमिका को बताइए। तो ये दोनों एक ही क्वेश्चन है, बट लैंग्वेज की जो है ना, लैंग्वेज डिफरेंट कर दिया आपकी, बोलने का तरीका, उसमें क्वेश्चन को एक्सप्रेस करने का तरीका डिफरेंट कर दिया है। क्वेश्चन फिफ्थ है कि अशाब्दिक संचार क्या है। It means मौखिक ना होकर कैसा संचार, अमौखिक संचार, जिसके बारे में मैंने आपको अपनी वीडियोस में भी बता रखा है। इस पे आपसे अगर मैंने आपको कोई टर्म्स क्लियर करवा रखी है ना, तो आप उसमें ना एक वास्ट क्वेश्चन कभी भी प्रिपेयर करने की कोशिश करना, क्योंकि आपसे पेपर में एक बड़े क्वेश्चन मतलब पंद्रह मार्क्स का एक क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, वरना अगर वैसे देते हैं पॉइंट वाइज देते हैं ए बी सेक्शन में डिवाइड करके, तो वो सेवन सेवन मार्क्स का डिवाइडेबल होता है। बट अगर आपसे पंद्रह मार्क्स में बोल दिया तो आपको तो बहुत वास्ट लिखना भी पड़ेगा, मतलब बड़ा बड़ा क्वेश्चन के आंसर को भी लिखना पड़ेगा, कम से कम चार पाँच पेजेस में एक क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए आपके। तो वही चीज़ है कि मैंने आपको किसी टर्म्स के अगर मतलब बता रखा है तो उस टर्म्स के बारे में आपको अच्छे से और नॉलेज होनी चाहिए। तो वही चीज़ है कि अमौखिक संचार, अशाब्दिक संचार क्या है और अशाब्दिक संचार कितने प्रकार के होते हैं, कि जैसे अशाब्दिक संचार में कितने प्रकार के कैसे बोल सकते हैं हम कि हम कैसे बिना बोले अपनी बातों को एक्सप्रेस करते हैं, जैसे हम आंखों के थ्रू अपनी बातों को एक्सप्रेस करते हैं, अपनी बॉडी लैंग्वेज के थ्रू या फिर संकेतों के थ्रू। तो यही चीज़ें हैं कि अशाब्दिक संचार के कितने प्रकार के, तो इनके इनके प्रकार में भी यही सब लिखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा में रेडियो और श्राव्य माध्यम के उपयोगों को बताइए, कि शिक्षा के क्षेत्र में मतलब जो रेडियो है और जो श्राव्य माध्यम आपका है कोई सा, तो वो उसके उपयोग को बताइए कि शिक्षा के क्षेत्र में कैसे ये इंपॉर्टेंस रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत में पेड न्यूज़ और पेड सोशल मीडिया पर एक टिप्पणी कीजिए, कि जो पेड न्यूज़ है उसके ऊपर आपको क्या करना है, एक तरीके से टिप्पणी देनी है अपनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वेश्चन एट, सोशल मीडिया या दैनिक उपयोग किस प्रकार का मस्तिष्क को और संज्ञानात्मक कौशल को प्रभावित करता है, कि सोशल मीडिया हमारे संज्ञानात्मक कौशल को कैसे प्रभावित करता है, तो यही क्वेश्चन इसमें पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विज्ञापन क्या है और विज्ञापन कितने प्रकार के होते हैं, एक प्रभावी विज्ञापन कार्यक्रम को कैसे विकसित किया जाता है, विस्तार से समझाइए। इट मीन्स विज्ञापन मतलब एडवर्टीजमेंट, जो अपने मतलब उत्पादों की बिक्री के हेतु क्या करी जाती है, आपको आपने देखा होगा, चाहे वो वो जो पेपर पे आपको पैम्पलेट दिया जाता है तो वही क्या है, विज्ञापन ही होता है वो चीज़। तो उसी के बारे में आपको बताना वो कितने प्रकार के होते हैं उनके बारे में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घटते ध्यान की अवधि आपके सोशल मीडिया को कैसे प्रभावित करती है, कि देख लिया कि आपसे किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप इन क्वेश्चनों को अच्छे से एक बार पढ़ लेना, आप इनके जो टर्म्स दे रखे हैं इसके अंदर उनको देख लेना एक बार अच्छे से, और उसके बाद आप इसको इन क्वेश्चन को प्रिपेयर अच्छे से करके ही जाना पे, पेपर में, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि आपके फ्रेंड्स को भी इसकी हेल्प हो सके। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।